हाई गाईज आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ दीपी का पादपोर्ण इस्पायट मेकप लुक और ये लक्स में जो लक्स वाला एड आता है उनके जैसा ये इस्पायट मेकप लुक है होप कि आप लोग को अच्छा लगेगा तो अच्छा लगेगा लाइक जरूर करिएगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने यहाँ पे गुडवाइब का अलेवडा जेल लिया है क्योंकि मोश्राजर में नहीं लगा रही हूं उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज के गुडवाइब का डीप हाइडरेटिंग सिरम यह बहुत अच्छे से मोश्राइज करता है आपके फेस को मैं यह को आप तूपर चीओ जो फारम पे वहाला मैंने लिया है बहुत यची कवरिज के साथ होता है इसमिश बाहू जादाँ पसंद दे हम आपाड़ बाद करने करो ओए हरे का शेसी ब्राइट लिक्लाट कॉंपैक्ट है उसके बाद मैंने यहां पे जो है कॉंट्रिंग के लिए एले गर्ल का कंसीलर यूज क्या है और मेरा जो शेड है वह ब्यूटिफुल ब्रॉंज तो अपने पूरे फेस को अच्छे से कॉंट्र कर लेंगे आप चाहो तो इसके ऊपर जो है पाउडर कॉंट्र मैंने यहां पे अपरो फिल कर ली थी यह पिंक कलर का शेड लेकर अपने पूरे लिट पे अच्छे सा अप्लाइ करूंगी और आफ कामरा मैंने अपरो फिल किया है उसके बाद मैं यहां पे पॉपल कलर का शेड लेके बहुत हलके हाथों से वापस से क्रीज लाइन के अपने पूरे लिट पे अच्छे से इसको अप्लाइ कर लूंगी तिपिका ने बहुत ही लाइट सा जो है बिंग आयलाइन बनाया था तो मैं भी वैसी कोशिश कर रही हूं उसके बाद मैंने आप आप अपलाई कर लिया है उसके बाद ब्राउन कर लेकर मैंने लोर लिपस्टिक यूज किया है सारे प्रोडर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एक बार आप चिकाउट कर लीजेगा उसके बाद मेकफ फिक्सर वेटन वाइल का मैंने यूज किया है यह मेरा फाइनल लूक आई होब कि अच्छा लगा हो अच्छा लूब उूब लूब लूगा हो अच्छा गिए यूफ। झाल झाल